हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का ये चौथा वीडियो है, जिसमें आज हम लोग देखने वाले हैं कि जो janitra होता है, जिसे हम dayanomo भी कहते हैं इंग्लिश में, वो क्या होता है, ठीक है, जिसे हम ऐसे बोलचाल में जनरेटर कहते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है, इसका परिभाषा क्या होता है, किस सिद्धांत पर कार्य करता है, प्रत्यावर्ती धारा ये कितने प्रकार के होते हैं, तो pratyavarti dhara janitra क्या होता है, जो प्रत्यावर्ती धारा dayanomo कह सकते हैं और disht dhara dayanomo या janitra कह सकते हैं, ये क्या होता है, इसका फिगर का rachana, karyavidhi सब कुछ जाना जाएगा, ठीक है। तो वीडियो भले ही लंबा हो जाए परंतु आप बने रहिए, आपको एक एक बात अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए हम देखते हैं सबसे पहले कि janitra क्या होता है। janitra या हम इसे क्या कहते हैं, dayanomo, ठीक है। तो janitra या dayanomo क्या होता है, ठीक है, तो हम देखेंगे। तो सबसे पहली बात याद रखेंगे, janitra या dayanomo या जनरेटर एक प्रकार का यंत्र है। ये बात याद रखेंगे कि क्या है, जो dayanomo है ये एक प्रकार का यंत्र है, ठीक है। इस बात को याद रखेंगे कि जो dayanomo है एक प्रकार का यंत्र है जो क्या करता है, जो याद रखेंगे जो यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है, या बदलता है, विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। देखिए dayanomo, janitra या dayanomo या जनरेटर क्या है, एक प्रकार का यंत्र है जो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। जैसे कि हमने शादी ब्याह में या कहीं भी देखा होगा, जो जनरेटर होता है वो क्या करते हैं, यांत्रिक ऊर्जा, हम उसमें क्या करते हैं, हम उसमें डीजल डालकर और उसमें क्या किया जाता है, वो डीजल ही क्या है, एक प्रकार की यांत्रिक ऊर्जा है, और उसी डीजल से क्या करता है वो जब घुमाकर वो क्या करता है और वो विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो मतलब यही है, कहने का मतलब ये है कि क्या है, dayanomo या janitra एक प्रकार का यंत्र है जो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है या बदलता है। तो हम डिफिनीशन क्या लिखेंगे, डिफिनीशन ये लिखेंगे, डिफिनीशन हम क्या लिखेंगे, चलिए हम पहले डिफिनीशन इसका लिख देते हैं, ठीक है, एक एक करके सब समझा जाएगा, ठीक है। तो यही लिखेंगे कि janitra एक प्रकार का यंत्र है, ठीक है, janitra क्या है, एक प्रकार का यंत्र है जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में क्या करता है, बदलता है, उसे ही क्या कहते हैं, उसे ही हम डायनामो या janitra या जनरेटर कहते हैं, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा और बहुत ही छोटा डेफिनेशन है, ठीक है। janitra एक क्या है, एक प्रकार का यंत्र है जो विद्युत, जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ठीक है। अब दूसरा आता है कि डायनामो का सिद्धांत, ठीक है, कि इसका आता है सिद्धांत, ठीक है। पूछ दिया जाता है कि डायनामो का सिद्धांत बताइए, ठीक है, मतलब किस सिद्धांत पर यह कार्य करता है। तो याद रखेंगे जो डायनामो होता है वह, वह किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो याद रखेंगे डायनामो विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। इस बात को याद रखेंगे। जो क्या होता है, जो डायन-, डायनामो या ज-, जो डायनामो या janitra होता है उसका सिद्धांत वो किस सिद्धांत में मतलब कार्य करता है, तो हम कहेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो आप कहेंगे विद्युत चुंबकीय प्रेरण है क्या, पहले तो ये पता होना चाहिए ना कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण है क्या, उसके बाद में जानेंगे कि हाँ इस सिद्धांत पे ही कार्य करता है। तो हमने इससे पहले वीडियो लेक्चर में हमने बताया है जो क्या है, जो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का तीसरा पार्ट है, उसमें हमने बताया था कि vidhutvahak bal क्या होता है, preritvidhutvahakbal क्या होता है, vidhutchumbakiypreran क्या होता है, तो सभी बताया है। तो वो अगर नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं। फिर भी मैं इसमें बताऊंगा कि vidhutchumbakiypreran है क्या, ठीक है। अगर और अच्छे से समझना है तो वहाँ पर जाकर समझ सकते हैं। इसमें विद्युत चुंबकीय प्रेरण में बताया गया था कि जब किसी, यहाँ पर थोड़ा सा मैं अलग से समझा दूँ, ठीक है, जैसे फिगर के माध्यम से, ठीक है। ये मान लेते हैं कोई कुंडली है, ठीक है, ठीक है, बस यहाँ पे थोड़ा सा समझना है आपको। और ये क्या हम मान लेते हैं चुंबक है, एन और एस, ठीक है। ये क्या है, ये कुंडली है और ये क्या है, चुंबक है, ठीक है, चुंबक है। इसको समझाने के लिए इसको बनाया गया है, ठीक है। ये कुंडली है, ये चुंबक है। देखिए जब वो चुंबक को कुंडली के पास लाते हैं, मतलब जब चुंबक को कुंडली के पास तेजी से लाते हैं तो उस जब गति करते हुए चुंबक आता है तो उसे हम आपेक्षीय गति कहते हैं, आपेक्षीय गति। इस बात को भी याद रखेंगे कि जब चुंबक को कुंडली के पास ले आया जाएगा तो क्या कराया जाएगा, आपेक्षीय गति कराया जाएगा, बहुत तेजी से लाया जाएगा। तो देखिए क्या कहेंगे, जब कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो याद रखेंगे कुंडली में जो कुंडली है, कुंडली में इसमें क्या हो जाता है, कुंडली में याद रखेंगे कुंडली में प्रेरित प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, याद रखेंगे जब कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो कुंडली में क्या उत्पन्न हो जाता है, प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। यही इसका सिद्धांत है। विद्युत चुंबकीय प्रेरण उसे ही कहते हैं। जब क्या कहेंगे, विद्युत चुंबकीय प्रेरण भी यहाँ से क्लियर हो गया। क्या कहेंगे, जब कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो क्या होता है, कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। तो आपको ये लिखना है कि सिद्धांत में क्या लिखेंगे कि कि janitra janitra विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। उसके बाद लिखेंगे अर्थात, उसके बाद लिखेंगे कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। ठीक है, बस इतना लिख देना है सिद्धांत में आपको। और याद रखेंगे इसमें आप कहेंगे कि प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या है, ठीक है, तो इसके बारे में आपको बताया गया है प्रेरित विद्युत वाहक बल। थोड़ा सा मैं बता दूं कि जब चुंबक से, जब याद रखेंगे जब आपेक्षीय गति कराएंगे ना तो इसमें से बल रेखाएं निकलेंगी, चुंबकीय बल रेखाएं निकलेंगी, और ये क्या होंगी, चुंबक के पृष्ठ के लंबवत होंगे। तो ये ये क्या है, बल रेखाएं जो निकल रही हैं ये चुंबकीय फ्लक्स है। ठीक है, तो जब चुंबकीय फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है तभी क्या होता है, प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, और उसी प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हुआ तो इसे हम विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। अगर अच्छे से विस्तार में आपको समझना है ना तो वो आप जाकर वहाँ से सीख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा। ठीक है, अगर पूरा प्ले लिस्ट को आपको चाहिए एक एक करके वीडियो शुरू से पढ़ना है प्रकाश से, तो वो भी प्लेलिस्ट में सबसे नीचे दे दिया जाएगा, वहां से जाकर एक एक करके पढ़ सकते हैं, अपना नोट्स बना सकते हैं। तो चलिए मैं इसका सिद्धांत लिखवा दे रहा हूं। ठीक है, चलिए, क्योंकि मैं सबका लिखवाता हूं क्योंकि आपको नोट्स नहीं दे सकता, ठीक है, तो इसलिए लिखवा देता हूं। ठीक है, तो सिद्धांत में हम क्या लिखेंगे, ठीक है, परंतु आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको समझाया जा रहा है तो यहीं से आप समझकर आप स्वयं लिखिए। ठीक है, इससे आपको नोट्स बनाने के लिए बनाएंगे तो आपको कॉन्फिडेंस होगा। ठीक है, फिर भी मैं आपको लिखवा दे रहा हूँ। ठीक है, आप मिला सकते हैं कि हाँ यही लिखवा रहे हैं कि नहीं। ठीक है, तो हमने बताया था कि जो janitra का सिद्धांत किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो janitra मतलब dayanomo विद्युत विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर क्या करता है, कार्य करता है, ठीक है। जो janitra होता है वो क्या करता है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। उसके बाद लिखेंगे अर्थात, ठीक है, अर्थात लिखेंगे। उसके बाद आप बताएंगे कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण है क्या, ठीक है। इतना ही नहीं लिख देंगे बस कि जो janitra होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ये नहीं लिखना है। उसके बाद हम लिखेंगे अर्थात, अब हमने बताया विद्युत चुंबकीय प्रेरण किसे कहते हैं, तो लिखेंगे जब चुंबक तथा कुंडली के बीच क्या कराया जाता है? आपेक्षीय गति कराया जाता है। तो क्या होता है, जब कुंडली, चुंबक और कुंडली के बीच अपेक्षीय गति कराया जाता है तो क्या होता है, जब फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है तो वहां पर प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो हम क्या लिखेंगे, तो कुंडली में क्या होता है, कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, ठीक है, यहां तक लिख देंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया, सबसे पहले janitra का डिफिनेशन हो गया। उसके बाद हमने इसका सिद्धांत देख लिया। अब हम देखेंगे janitra ke prakar, ठीक है। अब तीसरा में पॉइंट में होगा कि janitra ke prakar, ठीक है, ठीक है। तो janitra ke prakar कितने होते हैं, सबसे पहली बात आती है कि janitra ke prakar क्या है, तो याद रखेंगे janitra के दो प्रकार होते हैं, याद रखेंगे इसको। janitra के कितने, दो टाइप्स होते हैं, दो प्रकार होते हैं, ठीक है। तो आप कहेंगे कौन कौन सा, तो ये भी पॉइंट याद रखेंगे कि पहला हो जाएगा, पहला होता है pratyavarti dhara janitra, ठीक है, pratyavarti dhara janitra, या हम इसे कह सकते हैं pratyavarti dhara dayanomo या जनरेटर भी, ठीक है। तो ये हो गया पहला। और दूसरा का नाम याद रखेंगे, दूसरा होता है disht dhara janitra, ठीक है। दूसरा होता है पहला pratyavarti dhara janitra और दूसरा disht dhara janitra, ठीक है। तो हम देखेंगे pratyavarti dhara janitra होता क्या है और disht dhara janitra होता क्या है। यहाँ पे थोड़ा सा हम जान लें कि pratyavarti dhara janitra होता क्या है, तो याद रखेंगे ऐसा janitra, ठीक है, इसका डिफिनेशन याद रखेंगे, ये क्या करता है, pratyavarti dhara janitra ये सॉरी यांत्रिक गलत लिखा गया, ठीक है, इसको यांत्रिक ऐसा नहीं होगा, ये हो जाएगा। ये क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, ये यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित करता है, ठीक है, याद रखेंगे। जो pratyavarti dhara janitra है वो यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित करता है, जिसे हम pratyavarti dhara janitra कहते हैं। और ये याद रखेंगे, ये क्या करता है, ये disht dhara janitra है, ये यांत्रिक ऊर्जा को ऊर्जा को क्या करता है, disht धारा में परिवर्तित करता है। जो या disht dhara janitra है वो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को disht धारा में परिवर्तित करता है, इसे हम क्या कहते हैं, इसे ही हम क्या कहते हैं, disht dhara janitra कहते हैं। तो यहाँ से हम दोनों का डिफिनीशन जान लिए, ठीक है, pratyavarti dhara janitra क्या होता है और disht dhara janitra क्या होता है। तो आपसे कोई अगर पूछ दे कि pratyavarti dhara janitra है क्या, ठीक है, disht dhara janitra का डिफिनीशन बताओ, तो आप क्या कहेंगे कि pratyavarti dhara janitra janitra डिफिनीशन यही कहेंगे कि ऐसा janitra जो क्या करता है, जो यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित करता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे हम pratyavarti dhara janitra कहते हैं। और ऐसा janitra जो क्या करता है, जो यांत्रिक ऊर्जा को disht धारा में परिवर्तित करता है, उसे disht dhara janitra कहते हैं। तो यहाँ से आप दोनों का डिफिनेशन कह सकते हैं, मतलब pratyavarti dhara janitra को janitra क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में परिवर्तित करता है, उसे pratyavarti dhara janitra कहेंगे। और disht dhara janitra किसे कहेंगे, जो यांत्रिक ऊर्जा को disht धारा में परिवर्तित करता है, उसे हम disht dhara janitra कहेंगे, ठीक है। तो ये आपका टोटल यहाँ तक हो गया। अब याद रखेंगे एक तो इसकी विशेषता याद रखेंगे कि जो प्रत्यावर्ती धारा होता है ना, ये ये जो प्रत्यावर्ती धारा, इसे हम एसी कहते हैं, ठीक है, एसी, ठीक है, अल्टरनेटिव करंट, ठीक है, और dayanomo, ठीक है, जनरेटर, एसी, एसी करंट, ठीक है, जो एसी है अल्टरनेट, ऐसे हम क्या कहते हैं डीसी, ठीक है, बोलचाल के भाषा में हम कह सकते हैं प्रत्यावर्ती धारा को एसी और disht धारा को डीसी, ठीक है। तो जो ये प्रत्यावर्ती धारा है, जो इसके अल्टरनेट होते हैं वो क्या होते हैं, जो इसके अल्टरनेट प्रत्यावर्त होते हैं, ये क्या करते हैं, पहले ऊपर हम जानते हैं प्लस होता है, नीचे माइनस, मतलब ये प्लस माइनस पॉजिटिव निगेटिव होते हुए ये क्या करते हैं, गति करते हैं, ठीक है। जैसे मतलब जो हम जो याद रखेंगे pratyavarti dhara janitra का उपयोग हम कहाँ करते हैं, जो घरों में जो बिजली है वो क्या है, वो एक प्रकार की जो फ्रिज कूलर कोई भी चल रहा है तो वो क्या है, pratyavarti dhara janitra के माध्यम से ही वो क्या हो रहा है, चल रहा है, ठीक है। जबकि disht dhara janitra क्या है, जो बैटरी होता है, सेल होता है, वो सभी क्या है, disht dhara janitra है, ठीक है। जिसमें क्या होता है, ये ये चलेगा तो ये क्या हो जाएगा, ये केवल, ये केवल या तो पॉजिटिव रहेंगे या तो क्या होंगे, या तो ये सीधा निगेटिव। जैसे मान लीजिए ये हो गया, ठीक है, पता नहीं दिखाई दे रहा होगा कि नहीं, ठीक है, एक बार देख लो, ठीक है, चलिए बहुत अच्छा, ठीक है। तो ये मान लीजिए ये तो ऊपर जो होता है वो पॉजिटिव होता है और नीचे माइनस निगेटिव होता है। तो ये मतलब बस ये इतना याद रखेंगे, pratyavarti dhara janitra में पॉजिटिव और निगेटिव दोनों हो सकते हैं, जबकि disht dhara janitra में क्या होता है, या तो पॉजिटिव रहेंगे या तो केवल निगेटिव रहेंगे, ठीक है, जो क्या होते हैं अल्टरनेट होते हैं वो, ठीक है। तो ये आपका हो गया। अब हम देखेंगे एक एक करके कि pratyavarti dhara janitra होता क्या है, इसका सिद्धांत क्या है, इसकी karyavidhi, इसका जो फिगर है वो सब देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है। तो अब हम देखेंगे pratyavarti dhara janitra, pratyavarti dhara janitra, ठीक है। pratyavarti dhara janitra होता क्या है, ठीक है, तो ये देखेंगे। तो हमने अभी बताया pratyavarti dhara janitra होता क्या है, मतलब प्रत्यावर्ती धारा dayanomo होता क्या है, dayanomo भी कर सकते हैं, प्रत्यावर्ती धारा dayanomo, ठीक है। तो ये होता क्या है, तो हमने अभी बताया कि जो ये क्या करता है, ये हम डेफिनेशन यहीं पे लिख दे रहे हैं कि ऐसा janitra, janitra कह सकते हैं या dayanomo, ठीक है, जो यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, विद्युत ऊर्जा में, सॉरी विद्युत ऊर्जा नहीं, यांत्रिक ऊर्जा को किसमें, प्रत्यावर्ती धारा में, धारा में बदलता है, उसे ही हम क्या कहते हैं, उसे ही हम एसी, ठीक है, एसी जो क्या होता है उसे हम pratyavarti dhara janitra कहते हैं। मतलब कह सकते हैं ऐसा janitra जो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को प्रत्यावर्ती धारा में बदलता है, जो यांत्रिक ऊर्जा है उसे प्रत्यावर्ती धारा में बदलेगा, उसे हम क्या कहेंगे, pratyavarti dhara janitra। अब आता है इसका सिद्धांत, ठीक है, प्रत्यावर्ती धारा का सिद्धांत क्या है, ठीक है, तो हम देखेंगे सिद्धांत हेडिंग डालते हैं, ठीक है, तो सिद्धांत, ठीक है, तो याद रखेंगे इसके सिद्धांत में लिखेंगे कि यह, यह विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, ये आप ऐसे कर देंगे इसको एंड में, ठीक है, ऐसे। मतलब ये जो pratyavarti dhara janitra है ये भी किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पर कार्य करता है, क्योंकि हमने जो janitra है उसी का तो पार्ट ये भी है। तो जब janitra janitra विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पर कार्य करेगा तो उसका पार्ट जो होगा, उसके जो प्रकार है वो भी तो विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पर कार्य करेंगे। तो हम ऐसे लिखेंगे कि pratyavarti dhara janitra विद्युत चुंबकीय प्रेरणा के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। उसके बाद अर्थात करके जो हमें अभी लिखवाया था वो आप लिख लेंगे, ठीक है, सिद्धांत में। उसके बाद आता है इसका फिगर, ठीक है, तो फिगर हम बता देते हैं, ठीक है, तो इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, सिद्धांत कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, मतलब यहाँ पे हम लिखवा दिए हैं तो यहाँ पे लिखने की कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो सिद्धांत वही आप लिख देंगे जो janitra में लिखवाया गया है, ठीक है। अब आता है इसका फिगर, ठीक है, तो हम फिगर चलिए बनाते हैं, ठीक है, pratyavarti dhara janitra का, ठीक है। तो यहाँ से समझिएगा, फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहीं से समझेंगे तो इसकी karyavidhi भी लिखेंगे, ठीक है। ये हो गया, ठीक है, ठीक है, ये उत्तल, ये आपके चुंबक हो गए, और इसमें हमने एक एक करके आप समझिएगा, ठीक है। ऐसे आप फिगर को अभी मैं समझाऊंगा, ठीक है, बस आप इतना याद रखिए, जैसे बनाया जा रहा है वो समझिए, ठीक है, ज़्यादा फिगर ध्यान मत दीजिए, अभी समझाया जाएगा। हम्म, ये हो गया, ठीक है, इस पर ब्रूस रख देते हैं छोटा। हम्म, ये क्या है, हम्म, इसमें आप हम्म, इसमें क्या हो गया, अब इसको हम क्या करते हैं, किसी चालक से जोड़कर इसमें प्रतिरोध लगा देते हैं, जो क्या है आर है, ठीक है। ये चलिए, ये आपका हो गया एन और एस, ठीक है। तो ये आपका टोटल ये ये बी सी डी, ठीक है। तो ये आपका फिगर क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो फिगर आपका ये हो गया है, आप इसको देख लीजिए अच्छे से, ठीक है, फिगर क्या है, ठीक है। अब हम देखेंगे इन सभी को हम इसका karyavidhi, ठीक है। तो ये आपका फिगर हो गया pratyavarti dhara janitra का, ठीक है। तो अब देखिए इसमें सबसे पहली बात याद रखेंगे ये क्या है, इसके सभी को नाम आपको याद रखना है, नाम याद रखेंगे तभी आपको याद रहेगा इसका karyavidhi, ठीक है। यहीं से हम karyavidhi भी करेंगे, ठीक है। इसको हेडिंग डाल दीजिएगा karyavidhi, ठीक है, karyavidhi, ठीक है। तो याद रखेंगे ये सबसे पहले याद रखेंगे, ये इसका नाम है पुली, ठीक है। हम चलिए रेड कलर से लिख लेते हैं पुली, ये पुली है, ठीक है। ये क्या है, इसको याद रखेंगे आर्मेचर है, ठीक है। और ये क्या है, ये चुंबक के ध्रुव है, ठीक है। ये चुंबक के चुंबक के ये ध्रुव है, एन और एस, ये दोनों चुंबक के ही ध्रुव हैं, ठीक है। तो ये भी चुंबक के ध्रुव है, ये भी चुंबक के, मतलब एन और एस ये चुंबक के ध्रुव है, ठीक है। और इसको याद रखेंगे ये क्या है, ये जो इधर से इतना जो ये पार्ट है ये क्या है, ठीक है। तो ये इसको याद रखेंगे ये ब्रूस है, ठीक है। बस नाम आप याद रखिए अभी, ठीक है। ये ब्रूस है, ये ये क्या है, इसको याद रखेंगे, ये इसे हम दो नाम से जानते हैं, इसे हम सर्पी वलय भी कह सकते हैं या वृत्ताकार वलय, ठीक है। तो याद रखेंगे ये वलय है, आप कहिए वृत्ताकार वलय, वृत्ताकार वलय कहिए या आप सर्पी वलय भी कह सकते हैं। मतलब ये ब्रूस है तो इसका मतलब ये भी ब्रूस है, और ये क्या है, ये ये जो गोला है ये क्या है, वो ये वृत्ताकार वलय है, मतलब सर्पी वलय है, तो ये भी क्या है, सर्पी वलय है। ये क्या है, इसे ये क्या है, एक चालक तार है, ठीक है, चालक तार है, जिसे हमने क्या किया है, इस ब्रूस को और इन दोनों ब्रूस को क्या किया है, एक चालक तार से जोड़ दिया है और इसमें प्रतिरोध लगा दिया गया है। ये क्या है, प्रतिरोध है, रेजिस्टेंस है, ठीक है। तो ये आपका फिगर हो गया। फिगर में सबका नाम याद रखना है। सबसे पहले ये क्या है, पुली है, ठीक है। सबसे पहले याद रखना सर्वप्रथम क्या है, दो चुम सॉरी एक चुंबक है, चुंबक के ध्रुव एन और एस है, इनके बीच में क्या रखा गया है, आर्मेचर रखा गया है। जो आर्मेचर होता है याद रखेंगे वो कॉपर का होता है, ठीक है, कॉपर के तार होता है, नर्म कॉपर का तार, नर्म लोहे का जो कॉपर का तार होता है उसे आर्मेचर का बनाया गया हो, बनाया गया होता है, ठीक है। तो ये आर्मेचर, ठीक है, तो ये आर्मेचर है, ठीक है। आर्मेचर, आर्मेचर को इसको बीच में रखा गया है। ये क्या है, पुली है, जो ये गोल का है ये क्या है, पुली है। उसके बाद ये आर्मेचर को एक किनारे से ले आया गया है और इसमें देखिए इससे ये जो सर्पी वृत्ताकार वाले है, जो सर्पी वाले है, इसको ज्वाइंट किया गया है, ठीक है, इसको जोड़ दिया गया है यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे क्या किया गया है, यहाँ पर एक ब्रूस लगाया गया है इस वलय पे, ठीक है, ब्रूस लगाया गया है। उसके बाद इस वाले, जो ये आ रहा है ये इसको ले आया गया नीचे, इसमें क्या किया गया है, इसको पहले वलय किया गया है, एक वलय से जोड़ दिया गया है, उसके बाद इसमें भी क्या किया गया है, एक ब्रुश लगाया गया है, देख रहे हैं ये ब्रुश लगाया गया है, ठीक है। और उसके बाद इन दोनों ब्रुश को, इन दोनों ब्रुश को क्या किया गया है, एक चालक तार की सहायता से इसमें प्रतिरोध लगा दिया गया है, जिसे हम रेजिस्टेंस कहते हैं, प्रतिरोध, ठीक है। तो ऐसे याद रखेंगे, ये आप पूरा पहले नाम याद रखेंगे, ठीक है, उसके बाद याद रखेंगे। तब इसमें karyavidhi क्या होता है, जब इस पुली की सहायता से, जब इस पुली की सहायता से आर्मेचर को इसको घुमाया जाता है, ए बी सी डी है, आयताकार आर्मेचर है, ठीक है, आयताकार आर्मेचर है। तो जब पुली की सहायता से, ये क्या है, पुली की सहायता से इस प्रकार, ठीक है, ये थोड़ा सा फिगर थोड़ा सा टेढ़ा बन गया है ना, ठीक है, जब पुली की सहायता से इसको ऐसे हम घुमाते हैं, जैसे मतलब इस, इसको हम क्या करेंगे, इस आर्मेचर को ऐसे घुमाया जाएगा, इस प्रकार से घुमाया जाएगा, ठीक है। जब आर्मेचर है उसको इस प्रकार से घुमाएंगे, पुलिस की, पुली की सहायता से इसको घुमाया जाएगा, तो क्या होगा, जब घुमाया जाएगा तो ये क्या है, आर्मेचर कॉपर के तार से बना है। हमने बताया था पहले वीडियो में कि जो कॉपर के तार से बनता है वो कुंडली होता है, एक प्रकार का कुंडली का कार्य करता है। तो आर्मेचर यहाँ पे कुंडली का कार्य करेगा, और ये चुंबक है, ये चुंबक के चुंबक है, तो जब इस ये क्या करेगा, ये इसमें गति करेगा। तो हमने बताया था कि जब चुंबक और कुंडली के बीच आपेक्षीय गति होता है, जब आपेक्षीय गति होता है तो इसमें क्या होता है, इसमें इसमें फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसके कारण विद्युत विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या होता है, जिसमें प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसे हम विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। ये तो बताया गया था, परंतु ये बात है उससे पहले भी, फ्लक्सों की संख्या से पहले भी याद रखेंगे, इसमें तब धारा प्रवाहित होता है, ठीक है। जब चुंबक और कुंडली के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो इसमें धारा उत्पन्न होता है। इसमें क्या होगा, इसमें करंट करंट उत्पन्न होगा, ठीक है, करंट उत्पन्न होगा, और ये करंट क्या होगा, इसकी सहायता से इसमें आएगा, ठीक है, और इस, इस ब्रुश की सहायता से यहाँ से आकर यहाँ पे मिल जाएगा। मतलब ये क्या हो जाएगा, ये ऐसे आया, ठीक है, ऐसे चला गया, ठीक है, तो मतलब पॉजिटिव बनाया, ठीक है। उसके बाद जब ए बी सी डी को ऐसे मुड़ाया गया तो इस प्रकार गया, तो ये पॉजिटिव दिया, और इसके बाद तुरंत जब इसको मुड़ाया गया तो ए के जगह पर जब इस तरह मुड़ गया तो ये ए बी के जगह पर चला जाएगा, डी सी के जगह पर चला जाएगा, और बी ए के जगह पर और सी डी के जगह पर आ जाएगा। जब इसको मुड़ा दिया गया तो ये इसके ऊपर चला जाएगा, तो इसके बाद तुरंत अब इसमें से धारा फ्लो होने लगेंगे। जब इसमें से धारा फ्लो होने लगेंगे तो इसकी सहायता से यहाँ से ऐसे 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 आएंगे, ठीक है, और ऐसे आएंगे, और फिर से ब्रुश की सहायता से इसमें धारा प्रवाहित होगा, यहाँ तक आएगा। तो इसके बाद तुरंत ये क्या हो जाएगा, निगेटिव हो जाएंगे, ठीक है, ऐसे ही ये फ्लो होते जाएंगे, मतलब पॉजिटिव निगेटिव पॉजिटिव निगेटिव ऐसे होते रहेंगे। तो ये आपका karyavidhi है, आपको इसको नाम याद रखेंगे। और ये बात याद रखेंगे कि ये जो आर्मेचर है, आर्मेचर में वलय क्या होते हैं, स्थिर होते हैं, वलय स्थिर होते हैं, जो वलय होते हैं इससे आर्मेचर से लगे होते हैं, जबकि ब्रुश क्या होते हैं, ब्रुश स्थिर नहीं होते, ये घूमते रहते हैं, ये वलय के साथ लगे होते हैं, ठीक है। और ये क्या होते हैं, ये आर्मेचर के साथ ये क्या होते हैं, वृत्ताकार वलय लगा होता है। तो इसको आपको सबको नाम याद रखना है, ठीक है। और इसको बस इतना याद रखेंगे कि ए बी को ऐसे घुमाएंगे, ठीक है, तो ये क्या होगा, इसमें से करंट फ्लो होगा। उसके बाद जब इसको ये जब यहाँ पर पहुंच जाएगा तो इसके बाद इसमें से धारा प्रवाहित होगा तो इसमें जाएगा, ठीक है। तो ये सभी को आपको एक ये काम कीजिए, इसको तो लिखवाया नहीं जा सकता इतना बड़ा, ठीक है, और नाम भी उतना मतलब वो याद करना पड़ेगा अच्छे से, उसको आपको वो करना पड़ेगा। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप बुक की सहायता ले लीजिए, ठीक है। बुक की इसमें इसके लिए तो अब कितना लिखवाया जाएगा, ठीक है, तो आपको बस समझा दिया गया है, आप बुक की सहायता से ले लीजिएगा और उसमें देखिएगा वही बात लिखवाया गया है, पुली आर्मेचर्स, ठीक है, वृत्ताकार वाले हमने लिखवाया, किसी किसी बुक में क्या किया गया, सर्पी वाले दिया गया है, तो अलग अलग बुक में अलग अलग तरीके से दिया गया है। तो ये आपका फिगर को आप, आपको फिगर को आपको समझा दिया गया है, ठीक है। इसको karyavidhi आप बुक की सहायता से आप लिख सकते हैं। फिर भी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है, मैं कोशिश करूंगा आपको नोट्स प्रोवाइड करने का इसके लिए, ठीक है। या तो हम तो सब लिखवाते ही हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया pratyavarti dhara janitra. थोड़ा सा मैं बता दूं disht dhara janitra के बारे में, उसके बाद मैं आपको समाप्त करूंगा इस वीडियो को, ठीक है। तो चलिए, pratyavarti dhara janitra जो है थोड़ा सा अंतर है इसमें disht dhara janitra में, नहीं तो टोटल वही बात है, वही कार्य होगा, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, disht dhara janitra, ठीक है। तो जी disht dhara janitra क्या होता है, तो याद रखेंगे disht dhara janitra मतलब वे janitra जो क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को आप लिख लेंगे, यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, disht धारा में परिवर्तित करता है, धारा में परिवर्तित या बदलता है, परिवर्तित करता है या आप लिख सकते हैं बदलता है, ठीक है। तो मतलब disht dhara janitra मतलब वे janitra जो यांत्रिक ऊर्जा को disht धारा में बदलता है या परिवर्तित करता है उसे हम disht dhara janitra कहते हैं। ये आपका डिफिनीशन लिख लेंगे, ठीक है। और उसके बाद सिद्धांत भी आप ऐसे हैं, इसका भी सिद्धांत वही लिखेंगे जो हमने पहले बताया था। सिद्धांत कि क्या लिखेंगे, सिद्धांत में लिखेंगे, सिद्धांत में लिखेंगे कि ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। किसके सिद्धांत पर, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, ठीक है। अभी हमने बताया था, सबसे पहले ही बताया था विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या है। उसके बाद अर्थात करके आप जो लिखवाया गया था सबसे पहले janitra में जो सिद्धांत, वही इसमें सिद्धांत लिख लेंगे। उसके बाद karyavidhi में हम बता दे रहे हैं यहाँ पे फिगर, ठीक है। उसके बाद आता है karyavidhi, ठीक है, तो karyavidhi, ठीक है, तो इसमें फिगर बता दे रहे हैं, इसमें भी आप जो बुक की सहायता लेकर और karyavidhi को आप अपने नोट्स बना लेंगे, ठीक है, इसमें मैं आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ से मैं फिगर बनाता हूँ, तो चलिए बन जाएगा ना इतना में, चलिए देखते हैं। ये मान लेते हैं, ये जैसे हमने उसमें लिया था, थोड़ा सा बढ़ा लो, ये इसको उत्तल के आकार के क्या करते हैं, ऐसे चुंबक को काटा जाता है, ठीक है। और इसमें हमने क्या लगाया था, इसमें हमने आर्मेचर रख दिया है, ये क्या है, आर्मेचर है, ठीक है। ये वलय है, ये भी वलय है, ठीक है, ये दोनों वलय है। ये क्या है, पुली है, ठीक है, ये पुली है, ये क्या है, आर्मेचर है, ये क्या है, और एन और एस ये चुंबक के ध्रुव हैं, चुंबक के ध्रुव हैं, ठीक है। ये क्या है, अब याद रखेंगे, ये दो ये वलय हैं, ठीक है, ये एक वलय है, ये आधा वलय है, ये आधा हाफ हाफ वलय को यहाँ पे लिया गया है, ठीक है। और इस वलय में हमने क्या कर दिया, इस वलय में ब्रुश लगा हुआ है, ठीक है, ये ब्रुश बड़ा बड़ा ब्रुश हो जा रहा है, ठीक है, ये ब्रुश है, ठीक है, ये ब्रुश है। और इन दोनों ब्रुश को चालक तार की सहायता से इसमें क्या कर दिया गया है, इसको एक प्रतिरोध से जोड़ दिया गया है, रेजिस्टेंस से जोड़ दिया गया है, ठीक है। ये क्या है, रेजिस्टेंस are है, ठीक है। तो ये आपका हो गया, ये ए बी सी और डी, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। तो आपको सबसे पहले ये क्या है, ब्रूस है, ये क्या है, वलय है, मतलब वृत्ताकार वलय, या आप कह सकते हैं सर्पी, यहाँ पे लिख दीजिएगा सर्पी वलय, सर्पी वाले या वृत्ताकार वाले, ठीक है। तो ये सभी आपका फिगर हो गया, ये नाम आप याद रखेंगे। उसके बाद इसमें याद रखना है, ध्यान देना है कि जब ए और बी सी डी है, ठीक है, इसमें याद रखेंगे जो वलय होते हैं वो आधे आधे लगे होते हैं। और इन दोनों वलय में क्या किया गया है, इन दोनों वाले में ब्रुश को लगाया गया है और जिनको, जिनको क्या किया गया है, चालक तार की सहायता से इसमें प्रतिरोध को जोड़ दिया गया है, ठीक है। उसके बाद जब इस आर्मेचर की ये पुली की सहायता से आर्मेचर को घुमाया जाता है, मतलब चुंबक और दो चुंबक के चुंबक और कुंडली के बीच, ये एक प्रकार का कुंडली है क्योंकि आर्मेचर ये क्या है, कॉपर की तार से बना गया है। तो जब चुंबक और कुंडली के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो क्या होता है, इसमें इसमें क्या होता है, धारा उत्पन्न होता है। जब इसमें धारा उत्पन्न होगा तो ये इसकी सहायता से यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह आया, ठीक है, इसको घुमाया गया तो यहाँ तक आया, तो मतलब ये ऐसे आया, ठीक है, ऐसे, ठीक है, तो ये मैंने पॉजिटिव दिया, ठीक है, यहाँ तक आया, उसके बाद फिर से प्रतिरोध में चला गया, ठीक है। उसके बाद जब इसको यहाँ तक घुमा दिया गया, ठीक है, अब ये यहाँ पे चला गया, ठीक है, डी यहाँ पे चला गया, सी इधर आ गया, ये इधर आ गया, मतलब ये जस्ट अपोजिट हो गया, ठीक है, तो मतलब ये साइड इधर चला गया, तो फिर से, फिर से इसी वाले में धारा उत्पन्न होगा, ठीक है, फिर से इसी में धारा क्या होगा, आई उत्पन्न होगा, जो धारा उत्पन्न होगा तो मतलब इसी वाले में उत्पन्न होगा, तो फिर से यहीं से क्या होगा, ये फिर से ऐसे ऐसे होता जाएगा। हमने बताया था कि disht dhara janitra में जब या तो पॉजिटिव होगा केवल, या तो केवल निगेटिव होगा, तो मतलब इसको जब घुमाया जाएगा, जब वो क्या किया जाता है, चुंबक और आर्मेचर के, चुंबक और कुंडली के बीच अपेक्षित गति कराया जाता है, तो क्या होता है, जो आर्मेचर है उसमें धारा, धारा ये कुंडली है उसमें क्या होता है, धारा उत्पन्न होता है, विद्युत धारा उत्पन्न होता है, और दोनों में क्या होते हैं, जो अल्टरनेट होते हैं वो क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे या निगेटिव होंगे। disht dhara janitra में आप याद रखेंगे, disht dhara janitra तो क्या होता है, जो सेल हम यूज करते हैं वो सभी क्या है, disht dhara janitra है, जो बैटरी होता है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आज के लिए इतना ही, आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसके लिए karyavidhi के लिए आप बुक की सहायता ले सकते हैं, ठीक है। और आज के लिए इतना ही। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हाँ, और कोई भी अगर दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। <coughs> ओके, ठीक है। <coughs>